सुर्टान जो भी चाहे जब मैंने लाल्टों में कदम रखा यहां मिले चार उल्लू देपठे जो लंडन जाना चाहते थे कई जोजार टेवीस में जितने भी कलेस हुए सारी ही मुवी बॉक्स ओफिस पर सर्वाइफ कर गई है बहुत सी मुवी ने हिट का टेग लिया तो कुछ सुपर हिट भी हुई और कुछ ओल्टाइम ब्लॉक्बस्टर भी हुई है बट अब जो है सलार और डंक्य का कलेस हुआ है और दोनों ही मुवी एक दूसरे को बिजनिस के मामले में बहुत जादा इफेक्ट कर रही है बट एक तरफ डंकी मुवी जो है वो रुकने का नाम नहीं ले रही है और सलार मुवी भी बॉक्स ओफिस पर एक के बाद एक रिकॉर्ड बनाती जा रही है हाला कि दोनों के ही जो कलेक्शन है वो एक दूसरे के विज़े से बहुत जादा इफेक्ट हुए है अगर डंकी इस टाइम पर बॉक्स ओफिस पर रिलीज नहीं होती तो डेफिनेटली सलार मुवी हिंदी लेंग्विज में भी बहुत जबरदस्त कलेक्शन करती पर हिंदी में इसका कलेक्शन बहुत जादा इफेक्ट हो रहा है डंकी के होने की वज़े से हलो गाइस कैसे हैं आप सब स्वागत हैं आप सभी का आपके अपने चैनल बॉक्स ओफिस स्कोर में और आज मैं आप लेकर आई हूँ डंकी और सलार मुवी की बॉक्स ओफिस रिपोर्ट आज सलार का है बॉक्स ओफिस पर तीसरा दिन तो वहीं डंकी मुवी का है बॉक्स ओफिस पर चोहता दिन बट फिर भी इस मुवी का कलेक्शन जो है काफी ज़ादा डीसेंट आ रहा है इसके बजट के हिसाब से तो अगर बात करें बागे डीटेल्स की तो गाइस मुवी बनकर तयार हुई है राजकुमार हिराने के डारेक्शन में और इस मुवी में सारुख खान के साथ आपसी पन्नू विकी कोचल और बॉमन इरानी नजर आए हैं इस मुवी का बजट है 120 करोड रुपे यानिक इस मुवी को बॉक्स ओफिस पर 130 करोड रुपे की कमाई करनी होगी जो कि ये मुवी बहुत जल्द करने वाली है इस मुवी को वर्ल्ड वाइट 7500 स्क्रीन पर रिलीस किया गया है बहर जादा स्क्रीन मिलने की वज़े से ओवर्सिस मार्केट में भी ये मुवी धूम मचा रही है तो अगर बात करें इस मुवी के बॉक्स ओफिस कलेक्शन की तो इस मुवी ने अपने पहले दिन ओपनिंग ली थी 39 करोड 20 लाक रुपे की तो वहीं दूसर दिन कमाई 22 करोड 50 लाक रुपे और तीसर दिन कमाई की है 28 करोड 50 लाक रुपे की तो अगर बात करें आज यानिक इसके चोहते दिन के कलिक्शन की तो आज के उक्पेंसी कल से काफी जादा बढ़ चुकी है और ये मुवी आज लगभग 33 करोड रुपे का कारोबार कर सकती है तो इस मुवी का चार दुनों का ओल इंडिया नेट कलिक्शन आ रहा है 115 करोड 20 लाक रुपे तो वहीं ओल इंडिया ग्रोज कलिक्शन आ रहा है 133 करोड रुपे और ओवर्सीस मार्केट में ये मुवी अब तक 76 करोड रुपे का कारोबार कर चुकी है याने कि इस मुवी का चार दुनों का ओल इंडिया ग्रोज कलिक्शन आ रहा है 213 करोड रुपे तो गाइस डंकी मुवी बॉक्स ओफिस पर ले रही है बोजल्द हिट का टेग और वहीं गाइस गर बात के लिए प्रभास की मुवी सलार की तो गाइस इस मुवी ने बॉक्स ओफिस पर काफी बड़े रिकोड तोड दीये हैं और साथ इमे बहुत बड़े रिकोड सेट भी कर दिये हैं इस मुवी ने इस साल की सबसे सादा ओपनिंग लेने वाली मुवी का टेग ले लिया है वल्ड वाइड इस मूवी ने अपने पहले दिन ओप्रिंग ली है 178 करोड 70 लाग रुपे की जो की एक अपने आप में बहुत बड़ी बात है कैस ये मूवी बनके तयार हुई है प्रशांत नील के डारेक्शन में तो वहीं ये मूवी है तेलगू लेंगवेज एक्चिन थिलर मूवी और इस मूवी को तेलगू के अलावा तमिल, हिंदी, कंड़ा और मलालम लेंगवेज में भी रिलीस किया गया है कैस मूवी में इस प्रभास के साथ प्रित्वी राज, उत्यहासन और जगपति बाबू नजर आये हैं तो वहीं मूवी का बजट है 400 करोड रुपे ज़ादा बजट होने के बावजूद ये मूवी जो है बॉक्स ओफिस पर अपने फर्स्ट वीकेंड मेरी हिट का टेगल ले सकती है कैस इस मूवी को वर्ल्डवाइट 6500 स्क्रिंज पर किया गया है रिलीस अगर आब बात करें इस मूवी के बॉक्स ओफिस कलिक्शन की तो इस मूवी ने अपने पहले दिन हिंदी लेंग्विज में कमाए है 18 करोड रुपे तो वहीं और आउंध्या नेट कलिक्शन में करें सकती है तो इस मुवी का 30 दिन का All India Net Collection आ रहा है 80 करोड रुपे और गाइस ये मुवी 3 दिनों में All India Net Collection कर रही है 258 करोड रुपे का तो वहीं Indian Gross Collection कर रही है 307 करोड रुपे का और Overseas Market में ये मुवी 3 दिनों में 102 करोड रुपे कमा रही है तो इस movie का तीन दिनों का worldwide gross collection आ रहा है 409 करोड रुपे जो की काफी बड़ी बात है तो guys ये थी डंकी और सलार movie की box office report और आप दोनों में से कौन सी movie आपने देख लिए है